हेलो फ्रेंड्स, तो CISF LDC ASI 2019 वाला जो टेस्ट था उसका आज हम लोग DISCOUNT TEST NUMBER 4 DISCOUNT को डिस्कस करेंगे। पेपर आपको ऑलरेडी मैंने दे दिया था चैप्टर वाइज टेस्ट का, तो इसका डिस्काउंट का आंसर का डिस्कशन करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 1 है, सक्सेसिव डिस्काउंट फाइंड करना है, क्रमागत बट्टा कितने का, 10% 30% का। तो मैंने आपको आपके pen drive में बता रखा था, जो आपने जिन जिन्होंने pen drive कोर्स लिया था कि सक्सेसिव डिस्काउंट कैसे निकालते हैं। तो 10% और 30% दो है आपके पास डिस्काउंट। तो इसका क्रमागत बट्टा आप निकालेंगे 30 प्लस दस प्लस सॉरी माइनस तीस गुने दस बटे सौ, जीरो जीरो गया, जीरो जीरो गया, तीस दस चालीस, चालीस में से तीन गया तो चालीस में से तीन गया तो थर्टी सेवन परसेंट, और ये रहा थर्टी सेवन परसेंट। सेकंडों में आंसर आपका निकल गया। चलिए ट्रेड्समैन क्वेश्चन नंबर 2 पे आ जाओ। एक व्यापारी अपने सामान पर क्रय मूल्य से 10% अधिक अंकित करता है। A tradesman marks his goods 10% above his cost price. तो एक लाइन पढ़ो और फट से वो जो कहता है कर दो। 10% ज्यादा मार्क करता है ना क्रय मूल्य से। देखो 10% क्या होता है, 1/10 है ना। देखो हमेशा याद रखो, जिससे कहता है ऑफ, जिसका या से, हिंदी में जिसका से कहता है वो नीचे होता है, से का इंग्लिश में कहेगा ऑफ फ्रॉम। इसका मतलब देखो किसका कह रहा है ये, 10% एबव हिज कॉस्ट प्राइस, 10 अंकित मूल्य का एक व्यापारी अपने सामान पर क्रय मूल्य से 10% अधिक अंकित करता है, क्रय मूल्य से 10% अधिक। तो यदि क्रय मूल्य सीपी, क्रय मूल्य ये है और एमआरपी अंकित मूल्य 10% अधिक, तो यदि सीआर सीपी 10 है तो 10% अधिक 11 कर देगा। या इसी को आप लोग ऐसे भी लिखते हो कि ये 100 रुपये तो ये 10% अधिक 110, वो जीरो जीरो कट के वही बात आ जाएगी। तो मैं उसको ऐसे लिखता हूँ कि जल्दी हो जाता है वो 1/10, यानी सीपी यदि 10 रुपये है क्रय मूल्य तो 1 रुपये अधिक 11 रुपये। फिर कहता है कि यदि वह अपने ग्राहक को 10% छूट भी दे देता है तो सेलिंग प्राइस, देखो छूट देने के बाद क्या आता है, हमेशा छूट अंकित मूल्य पे पड़ता है। जैसे आपको कहता है 10% छूट, तो इसका मतलब क्या, हमेशा छूट में नीचे एमआरपी होता है, ठीक है ना। यानी 10 रुपए की चीज को वो 1 रुपए छूट देके 9 रुपए में बेच देता है। अब ये जो दो रेशियो बन गया ना, 10 11 और 10 9, इससे एक रेशियो बनाओ। आपको पता है दो रेशियो से एक रेशियो कैसे बनाते हैं, ऑलरेडी आपके pen drive में ये सब सारा मैंने आपको करवा रखा है। तो फट से 10 10 100, 10 11 110, 11 निम्न 99 हो गया।
अब देखो क्वेश्चन क्या कहता है, तो इस प्रकार उस व्यापारी को कितना प्रतिशत लाभ होगा। तो भाई उसने लगाया कितना, सौ रुपए, कमाया कितना, निन्यानवे रुपए, क्या हो गया, एक रुपए का लॉस। तो सौ पे एक रुपए का लॉस, एक परसेंट का लॉस। सारा करवा रखा है आपको मैंने आपके पेन ड्राइव में। आप डिस्काउंट वाले चैप्टर में, प्रॉफिट लॉस वाले चैप्टर को पूरा ढंग से एक बार रिवाइज कर लो और तभी टेस्ट किया करो। जैसे डिस्काउंट का टेस्ट भेजा है तो पहले रिवाइज करो फिर डिस्काउंट का टेस्ट करो। तुम लोग सीधा डिस्काउंट का टेस्ट करने लग जाते हो, ये प्रॉब्लम है, है ना। पहले रिवाइज कर लो अपने पेन ड्राइव से कि सर ने क्या पढ़ाया हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री हम लोग करेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री में कहता है the printed price of an article is nine hundred. इसका मीनिंग वो ये कह रहा है कि एमआरपी नौ सौ रुपये है, एक वस्तु का अंकित मूल्य नौ सौ रुपये। इस पर क्या कहता है फिर, but the retailer gets discount of चालीस परसेंट, परंतु खुदरा व्यापारी को चालीस प्रतिशत का छूट मिलता है। तो इस पर पहले चालीस परसेंट का छूट निकाल लो। <coughs> तो चालीस परसेंट, नौ सौ का चालीस परसेंट फट से निकाल लो, नौ चौके छत्तीस, तीन सौ साठ रुपए का छूट मिल गया। तो उस खुदरा व्यापारी को, रिटेलर को कितने रुपए में मिल गया, नौ सौ में से तीन सौ साठ चले गए तो नौ सौ में तीन सौ गया छह सौ, छह सौ में से साठ और गया तो पांच सौ चालीस, यानी पांच सौ चालीस रुपए का उसे वो मिल गया। फिर वो क्या करता है, he sells the article for nine hundred. अब जो वो खुदरा व्यापारी है वो क्या करता है, इसको नौ सौ रुपए में बेचता है, नौ सौ रुपए में। इसका मतलब खुदरा व्यापारी का जो सीपी है, क्रय मूल्य है, वो कितना हो गया, पांच सौ चालीस रुपए। और जब वो बेच रहा है तो उसका सेलिंग प्राइस या विक्रय मूल्य क्या है, नाइन हंड्रेड रुपीज। तो अब कहता है कि बताओ उस रिटेलर को, खुदरा व्यापारी को कितने प्रतिशत का लाभ होगा। तो भाई उसने जेब से लगाया कितना, पांच सौ चालीस रुपए, कमाया कितना, नौ सौ रुपए, कितने रुपए का उसे फायदा हो गया, तीन सौ साठ रुपए का। आ, तो तीन सौ साठ कमाया हुआ प्रॉफिट यहाँ, भाई प्रॉफिट परसेंट कैसे निकालते हैं, नीचे क्रय मूल्य ऊपर लाभ या हानि इंटू हंड्रेड, बताया हुआ मैंने आपको। काट दो इसे, नौ चौके छत्तीस, नौ छिक चौवन, दो दूनी चार, दो तीन छः, दो सौ बटे तीन यानी कि sixty six two by three percent. ठीक है, अब देख के ही आप कह दोगे कि दो सौ बाई दो सौ बटे तीन इतना परसेंट है, क्योंकि मैंने आपको सिखाया हुआ है। आप देखना अपने पेन ड्राइव में कि दो बटा तीन जो है sixty six two by three है, जैसे दो बटे तीन देखा sixty six two by three, ये हो गया आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। एक विक्रेता अपने सामान का मूल्य इस प्रकार अंकित करता है, है ताकि उसे पच्चीस प्रतिशत लाभ हो, ठीक है ना। वह इस वस्तु के अंकित मूल्य पर सोलह प्रतिशत की छूट भी देता है, उसका वास्तविक लाभ क्या होगा। तो देखो देखो तो भाई टेन, वो चाहता है कि ट्वेंटी फाइव परसेंट उसे प्रॉफिट हो, है ना। एक विक्रेता अपने सामान का मूल्य इस प्रकार अंकित करता है कि पच्चीस प्रतिशत उसे लाभ हो। भाई पच्चीस प्रतिशत यदि लाभ होगा तो इसका मतलब क्या, एक बटे चार, यानी चार रुपए की सामान पे एक रुपए कमाएगा वो पांच रुपए, है ना। तो इसका मतलब उसका क्रय मूल्य सीपी चार है और उसने एमआरपी कितना रख दिया, पांच, अंकित मूल्य। He allows a discount of सोलह परसेंट, सोलह परसेंट का डिस्काउंट भी दे देता है। सिक्सटीन परसेंट का क्या मीनिंग है, सिक्सटीन अपॉन हंड्रेड, यानी कि चार चौके सोलह और पच्चीस, इसका मतलब पच्चीस रुपए की सामान पे वो चार रुपए का छूट देगा और इक्कीस रुपए में बेच देगा जब वो बेचेगा उसे। तो कहता है बताओ उसका प्रॉफिट कितना हुआ। तो बस दो रेशियो से एक रेशियो बना लो। तो कैसे बनाते हैं हम, ये जो कॉमन टर्म है इसको सेम करते हैं, या आप एक तरीका ये जानते हो, इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको इससे मल्टीप्लाई, कैसे भी कर लो। मैं क्या करता हूँ, यहाँ यहाँ पांच पांच मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ये बीस, ये पच्चीस और ये हो गया आपका इक्कीस, क्योंकि यहाँ पांच पांच मल्टीप्लाई किया ताकि ये देखो एक्चुअली क्या होता है, ये जो कॉमन टर्म है इसको हमें इक्वल करना होता है। किसी भी चीज का दो एमआरपी तो होगा नहीं, इसलिए हम क्या करते हैं कॉमन टर्म इक्वल कर लेते हैं, ठीक है। या रेशियो में आपको पढ़ाया हुआ है कि दो रेशियो तीन और छः रेशियो दो है, इसको इक्वल करना है, तो इन दोनों को इक्वल कर लो कैसे भी, हाँ हो गया दो से मल्टीप्लाई करके, तो चार रेशियो छः रेशियो दो हो गया, तो वही चीज़ है, ठीक है। तो देखो फाइनली क्या हुआ, उसने लगाया बीस रुपए और पाया इक्कीस रुपए, ठीक है, एक रुपए का प्रॉफिट हो गया ना उसे, है ना। तो बीस रुपए लगा के एक रुपए का प्रॉफिट, एक बटा बीस पांच परसेंट पढ़ाया हुआ है मैंने आपको, एक बटा बीस पांच परसेंट होता है परसेंटेज में। चलो फिफ्थ पे आ जाओ। A company offer three types of successive discount, तीन तरह का सक्सेसिव डिस्काउंट देता है, ऐसा ऐसा ऐसा, क्रमागत बट्टा जिसे कहते हैं, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला। कहता है ग्रा-, इनमें से ग्राहक के लिए कौन सा बट्टा सबसे अच्छा होगा। देखो भाई पच्चीस और पंद्रह, पच्चीस पांच तीस दस चालीस है, ठीक है, और चालीस में से ये कुछ घटेगा तो ये चालीस परसेंट से कम होगा। ये तीस दस चालीस है, इसमें भी चालीस में से घटेगा, ये पैंतीस पांच चालीस है, ठीक है। तो अब ये है, निकालना ही पड़ेगा, सब चालीस हो रहा है ऐड हो गया, देख रहे हो। तो पहले वाले को निकालो, पच्चीस पाँच तीस दस चालीस माइनस पच्चीस पंद्रह यहाँ पे, और अब नीचे हंड्रेड लिखते हैं ऐसे, है ना। तो पच्चीस को ऐसा करो मल्टीप्लाई कर दो, तो चालीस माइनस पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, सात पंद्रह दूनी तीस, सात सैंतीस और दो जीरो यहाँ, तो चालीस में से तीन गया तो सैंतीस, है ना, तो छत्तीस पॉइंट टू फाइव हो गई ये, ठीक है। इस पे आ जाओ, तीस दस चालीस माइनस तीन, यानी कि ये हो जाएगा सैंतीस परसेंट, और ये पैंतीस पाँच चालीस माइनस पैंतीस गुने पाँच बटे सौ आएगा, काट दो इसे, पाँच दूनी दस जीरो, पैंतीस का आधा साढ़े सत्रह, सत्रह और एक जीरो है तो one point seven, one point seven five, चालीस में एक गया थर्टी नाइन, थर्टी नाइन में से सेवन फाइव गया तो थर्टी एट पॉइंट टू फाइव। तो ग्राहक के लिए सबसे ज़्यादा डिस्काउंट किसमें मिला, थर्टी एट वाले में, यानी कि ग्राहक के लिए ये ज़्यादा अच्छा है। ठीक है, इजी। चलो आगे आ जाओ भाई। सक्सेसिव डिस्काउंट, आप, आप सक्सेसिव डिस्काउंट पढ़ाया ना मैंने आप pen drive में आपके, आप उसमें से देखो सक्सेसिव डिस्काउंट कैसे निकालते हैं। ठीक है, एक बार फिर भी चलो मैं फिर से ढंग से समझा देता हूँ आपको, हो सकता है आपको लगा होगा कि सर ने क्या कह दिया ये, अरे मिट जाए यार। देखो मैं आपको एक बार फिर से समझा देता हूँ, हो सकता है आप कंफ्यूज हो गए कि सर ने अपने अपने में क्या कर दिया ये। देखो सुनो, देखो क्या है, जैसे मैं पहले वाले का निकालूंगा तो मैंने आपको सिखाया हुआ है पच्चीस प्लस पंद्रह सक्सेसिव डिस्काउंट माइनस पच्चीस गुने पंद्रह बटे सौ करके निकालते हैं, ऐसे निकालते हैं ना। तो पच्चीस पंद्रह चालीस और चालीस में से इसको मल्टीप्लाई करके निकालेंगे तो ये देखो पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, सात पंद्रह दूना तीस सात सैंतीस और नीचे दो जीरो है ना तो यहाँ पॉइंट आएगा तो थ्री पॉइंट सेवन फाइव घटेगा। चालीस में से तीन गया सैंतीस, सैंतीस में से पॉइंट फाइव और घटाओ तो छत्तीस पॉइंट टू फाइव मिलेगा इसमें डिस्काउंट। ऐसे ही इसमें कितना मिलेगा देखो तीस दस चालीस और माइनस होगा तीस गुने दस बटे सौ, है कि नहीं, तो जीरो जीरो कटेगा तो तीन कम तीन गया तो कितना पड़ा ये सैंतीस परसेंट का डिस्काउंट मिला। तो इस वाले से अच्छा तो ये वाला है। अब देख लेते हैं ये वाला क्या है, पैंतीस पाँच चालीस माइनस पैंतीस गुने पाँच बटे सौ, तो पाँच से डिवाइड करोगे पाँच दूनी दस जीरो, पैंतीस का आधा साढ़े सत्रह, सत्रह पॉइंट पाँच और एक जीरो और है तो पॉइंट यहाँ आ जाएगा, यानी चालीस में से माइनस होगा वन पॉइंट सेवन फाइव तो कितना आएगा थर्टी नाइन, थर्टी नाइन में से पॉइंट सेवन फाइव और गया तो थर्टी एट पॉइंट टू फाइव आएगा। तो इसका मतलब ग्राहक के लिए सबसे अच्छा ये है, इसमें ज़्यादा डिस्काउंट मिल रहा है उसे। ठीक है, यही पूछ रहा है वो, तो आ जाएगा answer first offer, second offer, third offer. चलिए छठे क्वेश्चन पे आइए। देखो a book is listed at rupees four fourteen hundred, एक बुक का, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स ये कह रहा है कि चौदह सौ रुपए का एक बिल है, ठीक है, किसी वस्तु का अंकित मूल्य चौदह सौ रुपए, तो हमने उसको लिख लिया, ये है एमआरपी। ठीक है, फिर कहता है और दस परसेंट की छूट दी जाती है, इस पे दस परसेंट की छूट दे दी गई, ठीक है। फिर क्या कहता है, इस वस्तु को बारह सौ रुपए में बेचने के लिए कितनी अतिरिक्त छूट देनी होगी। A book is listed at fourteen hundred, so list price is MRP, MRP.
टेन परसेंट डिस्काउंट गिवन है, what is the additional price, additional discount given so that वो बारह सौ रुपए का हो जाए। ठीक है, समझ गए इस बात को। वो ये कह रहा है कि ये जो है अंकित मूल्य है, दस परसेंट का एक छूट दिया, अब और कितना छूट दे कि वो बारह सौ रुपए का बेचने में आ जाए, बारह सौ रुपए का आ जाए। ठीक है ना, देखो पहले दस परसेंट का छूट दो, तो भाई दस परसेंट का छूट दोगे तो कैसे दोगे, ऐसे लिखोगे, देखो सौ रुपए की चीज पे दस रुपए का छूट दे दिया तो नब्बे रुपए में बेचेगा, तो ये पता चल गया आपको ग्यारह सौ साठ रुपए। ठीक है, ग्यारह सौ साठ रुपए जो है नब्बे परसेंट प्राइस, मतलब दस परसेंट छूट दे दिया, इतना आया। ठीक है, अब वो कहता है what additional discount must be given to bring the net selling price. ये मैंने कुछ गलती कर दिया क्या, पहले दस परसेंट का छूट दिया, यानी कुछ रॉन्ग हो गया, देख लेते हैं। चौदह सौ रुपये पे दस परसेंट का छूट देगा तो सौ रुपये की चीज को नब्बे रुपये में सेल करेगा, जीरो जीरो कट गया, नौ चौके छत्तीस, तीन नौ एकम नौ, नौ तीन, अच्छा नौ तीन बारह और ये जीरो, बारह सौ साठ रुपये का दस परसेंट का छूट देने के बाद। इसके बाद वो कह रहा है और कितना छूट दे कि वो बारह सौ रुपये का हो जाए, तो भाई मुझे साठ रुपये का और छूट देना होगा। ठीक है, तो कितना परसेंट होगा, नीचे क्या लिखते हैं हमेशा छूट में, एमआरपी। अब वो बारह सौ साठ रुपये का है और उस पर साठ रुपये का छूट इंटू हंड्रेड, जीरो जीरो कट गया। ठीक है, अब इसको काट लो, दो तीय छः, दो छः बारह और दो तीय छः, तीन कम तीन, तीन दूनी छः, तीन कम तीन, हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी वन आ गया। तो हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी वन तो यही है, यही आंसर सी। चलो सेवेंथ पे चलो, क्या कह रहा है, the difference between a discount of forty percent on five hundred rupees and two successive discount thirty percent and ten percent, ten percent on the same discount is. Question कहता है पांच सौ रुपए की एक राशि है, इस पे एक बार तो डायरेक्ट तीस परसेंट का डिस्काउंट दे दिया गया, सॉरी चालीस परसेंट का, और एक बार सक्सेसिव डिस्काउंट दिया गया तीस परसेंट और दस परसेंट का। तो बताओ ये जो प्राइस आएगा और ये जो प्राइस आएगा, इन दोनों का अंतर कितना होगा। ठीक है, तो आपको कुछ नहीं करना, आपको करना क्या है, पांच सौ का निकाल देना है कितना परसेंट, देखो तीस गुने ये वाले का सक्सेसिव का तीस गुने दस बटे सौ, और ये परसेंट के फॉर्म में होता है तो नीचे एक और सौ। ठीक है, तो दो जीरो दो जीरो कट गया, दो जीरो दो जीरो ये भी कट गया, पांच तीन पंद्रह, पंद्रह रुपए का डिस्क छूट आएगा, ये आएगा। ठीक है, अब आप कहोगे ये कैसे निकाला सर, कैसे किया। वैसे तो मैंने आपको जो pen drive कोर्स दिया उसमें सारा बताया हुआ है डिस्काउंट का चैप्टर, आप वहां से देख लो, लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार समझाने की कोशिश करता हूं जो लोग नहीं पढ़े हैं pen drive में से। देखो भाई एक छूट है चालीस परसेंट का और एक छूट है तीस परसेंट और दस परसेंट का, इन दोनों का डिफरेंस ही तो पूछ रहा है ना, ठीक है। तो माइनस कर लो, है कि नहीं। तो चालीस परसेंट तो डायरेक्ट ऐसे लिखते हैं, और सक्सेसिव डिस्काउंट हमेशा कैसे लिखते हैं, तीस प्लस दस माइनस तीस गुने दस बटे सौ परसेंट, ठीक है। तो चालीस परसेंट और ये कितना आएगा, तीस दस चालीस माइनस चालीस माइनस माइनस ये प्लस तीस गुने दस बटे सौ परसेंट। तो ये चालीस परसेंट और ये चालीस परसेंट कट जाएगा, ये और ये जैसे कट गया, तो बचा क्या, ये thirty into ten upon hundred percent. तो जो डिफरेंस है इतने का ही बचा ना, तो पांच सौ का, इसीलिए हम लोग तीस गुने दस बटे ये वाला सौ और ये परसेंट हटाएंगे तो नीचे एक और सौ, और जब आप इसको कैलकुलेट कर रहे हो तो पंद्रह रुपये आ रहा है, ठीक है। इसलिए मैंने ऐसा किया। यदि कोई स्टूडेंट ऐसे कहेगा मुझे कि सर मैं पाँच सौ का चालीस परसेंट निकालूंगा, फिर पाँच सौ का सक्सेसिव डिस्काउंट निकालूंगा, फिर माइनस करूंगा, तो तो क्वेश्चन को इतना लंबा कर लेगा, ठीक है। आप कहोगे कि सर हमारे पास टाइम है, हम तो कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। भाई देखो प्रॉब्लम क्या होती है, जब आप लंबे तरीके से करोगे तो प्रॉब्लम कहाँ आएगी कि आपका ब्रेन ना धीरे धीरे थक जाएगा, ठीक है, और आप में सोचने की क्षमता बचेगी नहीं, फिर जो है ना आपके कम क्वेश्चन हो पाएंगे, आगे चैप्टर्स के कम क्वेश्चन हो पाएंगे, पहली बात। दूसरी बात, आपको बार बार मैंने कहा हमेशा पहले मैथ्स करना चाहिए। जो पहले मैथ्स नहीं करेगा हंड्रेड परसेंट वो फेल हो जाएगा, मैं अभी लिख के दे देता हूं। इसीलिए हमेशा जब आप टेस्ट पेपर भी करोगे तो पहले टेस्ट पेपर में पहले से ही प्रिपेयर होके जाओ, आप पहले मैथ करो। मैथ करने के बाद जो है ना, जब आप मैथ कर लो उसके बाद आप रीजनिंग करो, रीजनिंग, ठीक है, फिर आप करो इंग्लिश और लास्ट में करो जीके। देखो क्या है, आप यदि आप लोगों ने, बहुत से लोगों ने एग्जाम दिया, आप थोड़ा पास्ट में जाओ अपने एग्जाम हॉल में, पास्ट थोड़ा देखो तो आपको पता चलेगा कि जिन जिन ने मैथ बाद में क्या होगा ना, बाद में क्या हुआ होगा, लास्ट के पंद्रह सोलह मिनट में ना उनके दो तीन क्वेश्चन बने होंगे, हाथ कांपने लगे होंगे, ठीक है, ऐसा हुआ होगा, पक्का हुआ होगा, श्योर हुआ होगा। इसलिए मैथ पहले कर लो, रीजनिंग पहले कर लो, जहां सोचने की जरूरत है। इंग्लिश में उतना सोचना नहीं है भाई, आपको सिनोनिम पता है, एंटोनिम पता है तो ठीक है, नहीं तो आगे बढ़ो। आपको पी क्यू आर एस करना आता है तो ठीक है, नहीं तो उसमें तुक्के क्या मार लोगे, सोच क्या लोगे। तो इसमें थोड़ा टाइम लगता है लेकिन उतना नहीं, इसलिए पहले जीके से पहले किया। और जीके क्या है कि लास्ट में मान लो कि बहुत ज्यादा टाइम कम बचा है, फिर भी आप जल्दी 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 टिक ही तो मारना है, पता है तो आंसर का टिक मारो, आगे बढ़ो, ठीक है कि नहीं। लास्ट में तो जीके में तो ऐसे भी कर लोगे भैया गोला भरना है सीधा, अपना आंसर देखा, क्वेश्चन देखा, आंसर क्या बी, गोला भर दिया सीधा, समझ गए। तो इसीलिए ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। तो पहले से ही अपना टाइम इस तरह से सेट करना, जब आप mock test paper full length वाला करोगे जो भी आपको मिलेगा, कि पहले आप मैथ का करके देख लो। आप ना कुछ क्वेश्चन मैथ कुछ ऐसा कर लेना, कुछ पेपर मैथ पहले करके देखना, और यदि आपको लगता है कुछ दूसरा सब्जेक्ट आपको पहले करना है तो पहले वो करके देख लेना प्रॉपर टाइम में, तो आप खुद ही देख लोगे कि मैथ पहले करने से आपको ज़्यादा बेनिफिट होगा, ठीक है। आराम से आप pen drive को ढंग से पढ़ो, सारे टेस्ट करो, आराम से 170 175 नंबर कहीं नहीं गए, उतने तो आने ही आने हैं, ठीक है। मैथ में आराम से आप 45 ला सकते हो, इंग्लिश में रीजनिंग में 45 ला सकते हो, इंग्लिश में आराम से 40 नंबर आ सकते हैं। बहुत होगा तो 10 नंबर का टफ क्वेश्चन सिनोनिम पूछ देगा थोड़ा, एक आध कोई टफ, एक आध कोई पी क्यू आर एस, ठीक है, एक आध कोई फिल इन द ब्लैंक्स, तो 40 नंबर तो आराम से आने आने हैं यदि आप ढंग से pen drive और सारे टेस्ट करो तो, ठीक है। कई बच्चे pen drive में ये सोचते हैं कि यार ग्रामर क्यों पढ़ने, छोड़ो ना, ग्रामर थोड़ी ना आता है हमारा, हमारा थोड़ी ना एरर आता है। लेकिन जो ग्रामर नहीं पढ़ेगा वो पी क्यू आर एस में फंसेगा, वही फिल इन द ब्लैंक्स में फंसेगा, उसे पता ही नहीं चलेगा। तो ग्रामर का वही फायदा होता है। तो इसलिए आपको जितने भी लेसन ग्रामर के दिए हैं उसको रेगुलर पढ़ो और रेगुलर रिवाइज करो। जैसे एक दिन आपने भाई सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पढ़ लिया, फिर टेंस पढ़ लिया, ऐसे करके सारा पढ़ लिया, ठीक है। उसको धीरे धीरे उन्हीं क्वेश्चन को, जो क्वेश्चन आपके pen drive में है उन्हीं क्वेश्चन को बार बार रिवाइज करो, बाहर मत करो, उन्हीं क्वेश्चन को। मान लो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट आपने वीडियो देख लिया, उसके क्वेश्चन किया, ठीक है। तो जब आप क्वेश्चन कर रहे हो उसका, तो उसी क्वेश्चन का ना हर वीक थोड़ा रिवाइज कर लो, उसी क्वेश्चन को बार बार करो, उसी क्वेश्चन को बार बार करो, आपके दिमाग में चीजें बैठ जाएंगी, ठीक है ना। तो आराम से इंग्लिश 40, ठीक है। जीके में कोई बहुत ही लड़खड़ाएगा तो भी 40-35 नंबर तो ले ही आएगा, ठीक है। अब ऐड करो इसको, पाँच तीन पंद्रह एक, चार चार आठ चार बारह चार सोलह, ठीक है। अब 175 वाले लड़के का कहाँ कहाँ बढ़ेगा, देखो 5 नंबर यहाँ बढ़ सकता है, तो 70 नंबर, 170, ठीक है। मैथ में 2-3 ज़्यादा हो जाएगा, इंग्लिश में 2-3 ज़्यादा हो जाएगा, तो 4-5 नंबर, इंग्लिश कह रहा हूँ, रीजनिंग में 2-3 ज़्यादा हो जाएगा, तो 175 तक वो आराम से ला सकता है। आप आराम से 175 ला सकते हो। मैथ में दो तीन, दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन होते हैं जो ज़्यादा, बहुत ज़्यादा टफ होते हैं, थोड़े जिसमें आपको थोड़ा सोचना पड़ता है, नहीं तो कोई क्वेश्चन आपका रॉन्ग होगा नहीं, ठीक है। तो इस तरह से स्ट्रेटेजी बना के ना, देखो तुम लोग, मैं बताता हूँ मॉक टेस्ट में क्या सोचते हो आप लोग। आप लोग मॉक टेस्ट में सोचते हो कि सर ने जो टेस्ट में क्वेश्चन करवाया ना इसको रट लो, ऐसी क्वेश्चन, यही क्वेश्चन आ जाएगा। अरे मॉक टेस्ट लेने का मीनिंग ये होता है कि आप अपने आप को देखो कि क्या आ रहा है और क्या नहीं आ रहा है। जो नहीं आ रहा है उसकी प्रॉपर प्रिपरेशन करो, उस सब्जेक्ट, उस चैप्टर को पढ़ो। मान लो सक्सेसिव का रॉन्ग हो रहा है, मान लो प्रॉफिट लॉस रॉन्ग हो रहा है, तो अपने pen drive से देखो उसको कि सर क्या कर रहे हैं, और उसके अकॉर्डिंग फिर क्वेश्चंस करो और उसको सीखो। आप लोग सोचते हो सर ने दिया है भाई मॉक टेस्ट, इसको रट लो बस खत्म कहानी। नहीं, मॉक टेस्ट का ये मीनिंग नहीं है। मॉक टेस्ट का एक मीनिंग है कि आपको क्या नहीं आ रहा है वो चीज़ सीख लो आप। दूसरा मॉक टेस्ट का मीनिंग है कि आप अपने आप को देख लो अंदाजा लगा के कि पहले कौन सा चैप्टर करूंगा, बाद में कौन सा चैप्टर करूंगा, इसलिए मॉक टेस्ट इंसान देता है। लेकिन आप में से बहुत लोग मॉक टेस्ट का मीनिंग ये नहीं समझते और वो ये समझते हैं कि बस सर ने जो मॉक टेस्ट में दिया उसको रट लो, उसमें से आया और नहीं आया तो कह दिया ऐ आपने तो जो मॉक टेस्ट दिया उसमें से आया नहीं। अरे क्वेश्चन तो वैसा ही आएगा हमेशा, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन यही ऐसा ही आएगा, ठीक है। लेकिन आपको जरूरत है किसकी, प्रिपरेशन की, ठीक है। तो मॉक टेस्ट का जो रियल मीनिंग है उसको समझो कि भैया एक तो आप ये सीखोगे इससे कि क्या मुझे आ रहा है और क्या नहीं आ रहा है, और जो नहीं आ रहा उसको उसी दिन सीखो, उसको सीखो, ठीक है। दूसरा कि जो आप अपना वो देखो कि भैया मैं कितने टाइम में कितना कर पा रहा हूँ, यदि मैं मैथ पहले कर रहा हूँ तो क्या हो रहा है, मैं सर जो कह रहे हैं, और यदि मैं पहले दूसरा चैप्टर कर रहा हूँ तो क्या हो रहा है, ठीक है। बहुत लोग पहले जीके से स्टार्ट करते हैं और अपना अच्छा टाइम ना एक घंटा जीके का देते हैं। आप देखना बहुत आप में से ऐसे करते होंगे, पहले जीके करते हैं, है ना, और उनको लगता है आराम आराम से करते हैं और एक घंटे जीके ले जाता है, और उनको लगता है कि और आपने कितना टाइम वेस्ट कर दिया। जब जीके का, जबकि जीके का टाइम कितना देना है, जीके का मैक्सिमम पंद्रह मिनट, जीके मैक्सिमम आप पंद्रह मिनट दोगे और पता चला जीके में दे दिया एक घंटा, क्या फायदा फिर, फिर तो आप गया खत्म आपका, अब कोई कोई फायदा ही नहीं फिर। इसीलिए पहले मैथ, फिर रीजनिंग, फिर इंग्लिश। आप मैथ को, रीजनिंग को, इंग्लिश को आप देख लो प्रॉपर टाइम अपने हिसाब से क्या लग रहा है आपको। पचास क्वेश्चन, पचास क्वेश्चन में कितना टाइम आप दे रहे हो रीजनिंग में, कितना मैथ में दे रहे हो, कितना इंग्लिश में। जीके में मैक्सिमम पंद्रह मिनट, मैक्सिमम पंद्रह मिनट, इससे ज्यादा नहीं। बाकी का सारा टाइम इनमें इनमें आप डिवाइड कर लो। हो सकता है किसी को मैथ में कम लगे, इंग्लिश में ज्यादा लग जाए, हो सकता है किसी को इंग्लिश में ज्यादा लगे, मैथ में कम लगे, कम लग सकता है या ज्यादा लग सकता है। तो उस हिसाब से अपने मॉक टेस्ट में इस चीज का ना स्ट्रेटेजी बना लो, ताकि वहां पे आपका जब एग्जाम दोगे तो नपा तुला हाथों बिना किसी झंझट के, बिना एकदम स्मूथली आप एग्जाम दे के आओ, हंड्रेड परसेंट श्योर होके कि हाँ मैं इतना नंबर ला रहा हूं और मेरा सिलेक्शन हो रहा है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला question, a trader marks his goods forty percent above the cost price, ठीक है। और इसी तरह हम लोग इंग्लिश का भी सारा एक एक चीज करेंगे, ठीक है। तो इंग्लिश का भी एक भी मॉक टेस्ट छोड़ो नहीं। मॉक टेस्ट जो होता है इंग्लिश में, उसमें आपको देखना है, समझना है कि मैं क्या चीज नहीं कर पा रहा हूँ और क्यों नहीं कर पा रहा हूँ। यदि सिनोनिम नहीं कर पा रहा हूँ तो उस तरह के सिनोनिम को रटूं, यदि एंटोनिम नहीं कर पा रहा हूँ तो उस तरह के रटूं, यदि पीक्यूआरएस नहीं कर पा रहा हूँ तो उस तरह के पीक्यूआरएस को मैं करूँ, ठीक है ना। नहीं कर पा रहा हूँ तो टीचर से डिस्कस करूँ कि सर मुझे ये प्रॉब्लम आ रही है, मैं क्या करूँ, ठीक है। A trader marks his goods forty percent above the cost price. देखो क्या कह रहा है, एक विक्रेता अपने सामान को चालीस परसेंट ज्यादा अंकित करता है कॉस्ट प्राइस से, क्रय मूल्य से। तो क्रय मूल्य और ये अंकित मूल्य, ठीक है, चालीस परसेंट ज्यादा करता है ना, तो मान लो ये सौ रुपए है क्रय मूल्य, तो अंकित मूल्य चालीस परसेंट ज्यादा हो जाएगा, एक सौ चालीस हो जाएगा। काट दो इसको, थोड़ा ईजी हो जाएगा, टू फाइव जा टेन, टू सेवन जा फोर्टीन, ठीक है ना। इसी को मैं ऐसे लिखता हूँ, चालीस बट्टे सौ कट गया, दो दूनी चार, दो पंचे दस, पांच की चीज को दो रुपये ज्यादा सात रुपये अंकित किया, ठीक है।
अच्छा, उसके बाद क्या कहता है, and allows a discount of 25%, और फिर क्या कहता है 25% उस पर छूट भी दे देता है। तो 25% छूट देता है, तो 25% छूट का मतलब क्या, अंकित मूल्य जो 100 का है उस पर 25% का छूट दिया, यानी 75 रुपए में बेच रहा है। इसको काटो, 25 चौके 100, 25 तीन 75, तो आपका क्रय मूल्य, अंकित मूल्य और विक्रय मूल्य, सीपी, एमआरपी और एसपी में क्या आया रेशियो, देखो फाइव रेशियो सेवन आया इन दोनों के बीच का, और इन दोनों का चार रेशियो तीन। अब इसे एक रेशियो बना लो, फाइव फोर जा ट्वेंटी, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और सात तीन इक्कीस, ये रेशियो बन गया। मतलब सीपी इतना है, क्रय मूल्य अंकित मूल्य इतना है, विक्रय मूल्य 21 है, ठीक है। तो उसका लाभ प्रतिशत बताओ, तो आपको पता है जब भी लाभ प्रतिशत निकालना होता है नीचे क्रय मूल्य या सीपी लिखते हैं, और 21 रुपए में बेच रहा है यानी 1 रुपए का प्रॉफिट कमा रहा है, यानी एक बटा बीस, पाँच परसेंट पढ़ाया हुआ है सब आपको मैंने, 5% लगाओ और आगे बढ़ जाओ, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 पे आ गए। The marked price of a watch is rupees 1600। कह रहा है कि एक घड़ी है जिसका अंकित मूल्य 1600 रुपए है, ठीक है। The shopkeeper give successive discount of 10% and 10% X percent. कहता है जो शॉपकीपर है वो 10% का छूट देता है और फिर एक्स परसेंट का छूट देता है, क्रमागत बट्टा है ये। If the customer pays rupees that much, और कस्टमर ने मतलब सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य कितना पर गया, इतना रुपए, तो कहता है एक्स परसेंट का जो छूट था ना वो बताओ कितने परसेंट का छूट था। तो भाई पहले 10% का छूट दिया ना, तो 10% छूट हटा दो पहले, तो 100 में 10% का छूट दिया, 90 रुपए बचेंगे। तो ये दो जीरो काटो, सोलह निम नौ छः चौवन, नौ पाँच चौदह, और ये चौदह सौ चालीस रुपये आया। अब 1440 रुपए पे एक्स परसेंट का छूट दे रहा है और 1224 में बिक रहा है, ये एक्स परसेंट निकालना है कितना। तो भाई यदि मैं 1240 की चीज को 1440 की चीज को 1224 में बेच रहा हूं, कितना डिस्काउंट दे रहा हूं, देखो तो एक बार, 1224 में बेच रहा हूं तो कितना डिस्काउंट दे रहा हूं, 10 में से 6 गया 4, 3 में से 2 गया 1 और 2, 216 रुपये का डिस्काउंट दे रहा हूं एक्स्ट्रा में और, तो इसका डिस्काउंट का परसेंट निकाल लो। तो 1440 पे मैंने दे दिया डिस्काउंट 216 का, 216 का डिस्काउंट इंटू 100, ठीक है, जीरो जीरो कट गया, काट दो इसको, दो से दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार, दो एकम दो, दो जीरो और दो अठी सोलह, ठीक है। अब काट दो, नौ से नौ अठी बहत्तर, नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह, ठीक है, चार दूनी आठ, चार तीन बारह, और ये चार दो पंजे दस, पाँच ते पंद्रह, पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट आया, ठीक है। तो एक्स्ट्रा उसने पंद्रह परसेंट का, ये जो एक्स है वो पंद्रह परसेंट है, ठीक है। चलो अगला कहता है बीस परसेंट, बीस परसेंट, दस परसेंट, इसका इक्विवेलेंट डिस्काउंट क्या होगा, इसका कर, इस, इस क्रमागत बट्टा का एक समतुल्य बट्टा क्या होगा। तो पहले देखो बीस, बीस और दस है, है ना, पहले इन दोनों का निकालो, तो बीस प्लस बीस माइनस बीस गुने बीस बटे सौ परसेंट, जीरो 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 कट गया, बीस बीस चालीस और दो दूनी चार, चालीस में से चार गया थर्टी सिक्स। अब ये थर्टी सिक्स और दस का निकालो, तो थर्टी सिक्स प्लस दस माइनस थर्टी सिक्स गुने दस बटे सौ, तो छत्तीस दस छियालीस माइनस इस जीरो को इस जीरो से काट दो। अब दो से मत काट देना, ध्यान रखना, बहुत लोग आप इसको दो दो से काट देंगे, नहीं, ये नीचे जीरो है भाई, पॉइंट लगाना इजी है, पॉइंट लगाओ, थ्री पॉइंट सिक्स लिखो, तो छियालीस में से तीन गया तो तैंतालीस, तैंतालीस और तैंतालीस में से पॉइंट छः और घटाना है तो बयालीस पॉइंट चार आ जाएगा, है ना, बयालीस तैंतालीस तैंतालीस तीन छियालीस, तो बयालीस पॉइंट चार आएगा। ये रहा आंसर आपका, ठीक है, समझ गए कितना इजी था। तो ये हम आज हमने डिस्काउंट किया, ठीक है। होपफुली जो क्वेश्चन आपको नहीं आ, आ रहा है इसमें, जिस इसी टाइप के क्वेश्चन आएंगे, इससे अलग टाइप आएगा ही नहीं, ठीक है। आपको इन्हीं टाइप में ना मास्टरी करना और एग्जाम में बिना उलझे हुए क्वेश्चन करना है। उससे क्या होगा, आपकी एफिशिएंसी ज्यादा होगी, क्षमता ज्यादा होगा, ज्यादा क्वेश्चन करोगे और बिना किसी टेंशन के हंड्रेड परसेंट क्वालिफाई करके आओगे, ठीक है। हंड्रेड परसेंट ASI बन गया होगा वहां से, है ना। निश्चय कर अपनी जीत करो वाली बात होगी, हंड्रेड परसेंट आप करके आओगे, उसमें नहीं रहोगे उलझन में क्या होगा नहीं होगा, ठीक है। और ये जो अभी टाइम है, इस टाइम को यूज करो बिना किसी पैनिक होने के कि पैनिक हो रहे हैं, कब होगा एग्जाम, क्या होगा नहीं होगा। भाई 2019 का एग्जाम होगा ही होगा, 2021 का अलग होगा। आपको 2019 आपने दिया है और 2021 देना है तो उसका भी फॉर्म भर दो और करो। और जिसका लास्ट टाइम था 2019 का, तो सर आपको ये कहा गया कि यदि आप चाहो तो 2019 का एप्लीकेशन दे के वो करवा सकते हो, रोक सकते हो और 2021 में दे सकते हो। लेकिन 2029 में ज़्यादा सीट था तो 2019 वाला ही देंगे हम, भाई हम क्यों दे रहेंगे बीस वाला इक्कीस वाला जो अभी नया फॉर्म आया वो नहीं देंगे हम, उन्नीस वाला देंगे क्योंकि उसमें सीट ज़्यादा है भाई, ठीक है। तो आप देख लो कितना डिसाइड क्या कौन सा देना है, बीस वाला इक्कीस वाला। और जिसके पास चांस है वो इस वाला पिछले जो दो हज़ार उन्नीस वाला था वो भी दो और जो अभी वाला है वो भी दो, दोनों दो, वो उसमें वो मत हो जाओ कि भाई एक ही दूंगा मैं, वो दोनों दो। क्यों? क्योंकि आपका एकदम प्रिपरेशन क्या होगा कि एक लाइन अप पे है तो आपको दोनों में आपका फायदा है, तो आप दोनों का फॉर्म भर दो, मतलब 2000 न्यू वाला जो फॉर्म आया वो भी आप जरूर भर दो, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा ही होगा, ठीक है। अब देखो जिन स्टूडेंट के पास हमारा pen drive कोर्स नहीं है वो pen drive कोर्स ले सकते हैं। pen drive कोर्स लेने का बहुत ईजी तरीका है, nine two zero five three three zero six seven one, ठीक है। इस नंबर पे जो है आप फ़ोन पे गूगल पे करके फ़ी डिपॉजिट कर दो pen drive का फोर थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। और उसे उसका स्क्रीन फ़ी जो सेंड करोगे फ़ोन पे से गूगल पे से, ठीक है, उसका एक स्क्रीनशॉट ले लो, वो अपना नाम, अपना कंप्लीट एड्रेस, पिन कोड के साथ और दो कॉन्टैक्ट नंबर और जिस तरह का जिस तरह का आप मोबाइल में यूज़ करते हो चार्जर सी टाइप या माइक्रो टीजी, वो लिख के भेज दो, ठीक है। टाइप क्या क्या कहा मैंने, जो फीस डिपॉजिट करोगे उसका स्क्रीनशॉट, अपना नाम, एड्रेस, ठीक है, और कंप्लीट एड्रेस, पिन कोड के साथ दो कॉन्टैक्ट नंबर और किस तरह का चार्जर यूज करते हो, क्योंकि हम उसी तरह का आपको ओटीजी सेंड करेंगे ताकि आप फोन में आराम से इस pen drive को यूज कर पाओ, ठीक है। आपके एड्रेस पे वो तीन से चार दिन में पहुंच जाएगा और आप फटाक से जो है, अच्छा टाइम है अभी, रिवाइज करना, उससे पढ़ना शुरू कर दो, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा। और जो आप मैथ में और रीजनिंग में बहुत सारे स्टूडेंट्स का कॉल करते हो आप मैथ और इंग्लिश के लिए कि सर क्या होगा मैथ इंग्लिश में, मैं कह रहा हूँ मैथ आराम से पैंतालीस और इंग्लिश में आराम से चालीस, पैंतीस से चालीस तो बहुत ही आएगा। आप बहुत ही डल हो गए, बहुत ही डल हो गए तो भी पैंतीस से चालीस आएगा, आराम से आएगा, ठीक है। आराम से वन सेवेंटी फाइव का, वन सेवेंटी का भी हम यदि अपना हम लोग रखेंगे अपना टारगेट तो हिट कर देंगे टारगेट को एक सौ पैंसठ तक, एक सौ साठ तक, एक सौ पैंसठ, एक सौ साठ आ गए तो आप हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन है, श्योर सिलेक्शन है, ठीक है। तो इस तरह से आप pen drive ले सकते हो। दूसरा pen drive लेने का तरीका ये है कि आप आ, आ, इसी नंबर पे कॉल कर लेना, रोशन सर मिलेंगे। यदि आप ऑनलाइन बैंकिंग करते हो, यदि आप फ़ोन पे गूगल पे यूज़ नहीं करते हो तो ऑनलाइन बैंकिंग का डिटेल उनसे ले लेना कि सर मुझे ऑनलाइन पे करना है, वो दे देंगे और वो लेके फिर उससे पे कर देना, ठीक है। और यदि कोई हमारे ऑफिस आना चाहे तो ऑफिस आ सकता है। अभी महिपालपुर वाला सेंटर हमारा ओपन होता है pen drive देने के लिए, और सारे सेंटर अभी बंद हैं क्योंकि कोरोना की वजह से गवर्नमेंट ने अभी अलाउ किया नहीं है। महिपालपुर सेंटर आप आ सकते हो, ठीक है। मॉर्निंग में आठ से साढ़े आठ से ग्यारह के बीच में यहाँ जो उस दिन का मतलब हर दिन pen drive निकलता है कुरियर के लिए, तो आठ से ग्यारह बजे वहाँ से निकलता है, तो आप उस टाइम पहुँच जाओगे तो आपको वहाँ भी pen drive मिल जाएगा। आप ऑफिस आके भी ले सकते हो महिपालपुर सेंटर पे। महिपालपुर सेंटर में कैसे आना है, महिपालपुर आप उस पर आ जाना फ्लाईओवर पे, वहाँ पे आगे देखना रॉयल इनफील्ड का शोरूम है, उससे आगे आओगे तो H D F C bank है और उसके साथ एक गली गई, उस गली में आप सीधा आना, सीधा जैसे ही आओगे टी पॉइंट पे आपको दिख जाएगा the academy edu, ठीक है। रेड कलर की बिल्डिंग है the academy edu, ठीक है। और ये हो गया। फिर भी यदि किसी को कोई डाउट हो, कुछ चीज़ पूछना हो तो इस नंबर पे कॉल कर लो, सर राकेश सर, रोशन सर आपको बता देंगे सारा इन्फॉर्मेशन कि कोई भी चीज़ आपको कुछ भी pen drive के रिगार्डिंग पूछना है तो वो बता देंगे। pen drive में आपको पूरा कोर्स प्लस उसमें ट्वेंटी टेस्ट ऑलरेडी है, प्लस अभी थर्टी ट्वेंटी फाइव टेस्ट हम लोग और करेंगे, अभी चैप्टर वाइज टेस्ट कर रहे हैं, फिर फुल लेंथ टेस्ट करेंगे। इतना प्रिपरेशन होगा कि आराम से वन सेवेंटी के टारगेट को हम हिट करके आएंगे, ठीक है। Okay, thank you, all the best.